Good evening to all students, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सभी बच्चे जल्दी से लाइव आ जाइए और चलिए सेशन को हम सभी शुरू करते हैं। तो सभी को नमस्ते, सभी को प्रणाम, सभी को बहुत सारा प्यार और जल्दी से सभी बच्चे यहाँ पर आ जाइए और चलिए सेशन को शुरू करते हैं। तो जहाँ पर हम सभी ने यहाँ पर छोड़ा था कल आप लोगों की क्लास को, वहीं से ही स्टार्ट करूंगी और साथ में कुछ एक्स्ट्रा प्रश्न भी मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर लेकर के आई हूँ। सभी को प्रणाम, आ जाइए सभी बच्चे यहाँ पर, मैम मोटिवेट कर दीजिए। <laughs> ओके चलो, तो एक बहुत ही शानदार स्लोगन के साथ हम सभी यहाँ पर शुरुआत करते हैं कि ऐसा वक्त लाओ, ऐसा वक्त लाओ जो लोग तुम्हें ताने मारते, मतलब जो लोग ताने मारते हैं ना उनके ऊपर है। तो चलो शुरू करते हैं यहाँ पर कि ऐसा वक्त लाओ जो लोग तुम्हें ताने मारने में अपना वक्त देते थे, वो लोग तुमसे मिलने के लिए तुम्हारा वक्त लें। ठीक है, समझ आई बात? तो इसीलिए कुछ बच्चे बड़े परेशान हैं कि मैम लोग हमारे हमको ताने मारते हैं, हम क्या करें। तो उनको एक कान से सुनो, दूसरे कान से निकाल दो और यहाँ पर ऐसा बनो, ऐसा चमकता हीरा यहाँ पर बनो कि जो लोग तुम्हें ताने मारने के लिए बड़ा समय निकालते हैं ना कि अरे क्या कर रहा है ये तो बेकार है, है ना, वही लोग आगे जा कर के आपसे मिलने का समय मांगे कि भैया दीदी आपके पास समय है क्या, थोड़ा सा मिलना है, बात करना है। ठीक है, और ऐसे लोग जो कहते हैं अरे आपका बेटा तो कुछ नहीं कर सकता, वो अपने बच्चों के लिए आपका समय मांगे कि भाई इसको भी गाइड कर दो, हमारे बेटे को भी गाइड कर दो। तो चलो शुरू करते हैं यहाँ पर। ओके बच्चों, तो देखिए कल की क्लास में मैंने आप लोगों को यहाँ तक पढ़ा दिया था कि जब हम कभी भी निषेचन के बारे में बात करते हैं तो जो निषेचन होता है, निषेचन के बाद बीजांड और अंडाशय विकसित होकर के क्या यहाँ पर बनाते हैं। ऐसे बच्चे जो पहली बार इस कक्षा में आए हैं उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, यहीं से ही अगर आप पढ़ेंगे तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो चलिए, तो पहला जो यहाँ पर आंसर आपका बनेगा, जल्दी से आप सभी बच्चे यहाँ पर आंसर कर देंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही बनेगा, सीड्स और फ्रूट्स। हाँ, तो ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को शायद यहाँ पे समझा दिया था, सीड्स और फ्रूट्स। एक बार मैं चेक कर लूँ, हाँ बिल्कुल यहीं पर ही हम लोग थे और इसका जो आंसर यहाँ पर था वो मैंने आप लोगों को कल भी समझा दिया था और आंसर इसका क्या था यहाँ पर, सीड्स और फ्रूट्स, है ना। तो मैंने आपको बताया था कि जब परागण की प्रक्रिया हो जाती है, जब पॉलिनेशन की प्रक्रिया यहाँ पर हो जाती है, तो पॉलिनेशन के बाद आप सभी यह देखेंगे कि जो भी अंडाशय होता है उसकी पंखुड़ियाँ गिर जाती हैं, अंडाशय सूज जाता है, फूल जाता है और जो अंडाशय होता है यानी ओवरी होता है वही फल बनाता है और उसके अंदर जो यहाँ पर बीजांड होते हैं वह क्या बनाते हैं यहाँ पर, तो आंसर करना सीड यहाँ पर बनाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं, आगे चलते हैं।
चलिए, कुछ बच्चे कह रहे थे कि मैम क्वेश्चंस नहीं दिखता है, तो आज लीजिए जूम कर दिया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है? चलिए अब जल्दी से इसका आंसर करेंगे। यहाँ पे 36 का कौन सा आंसर हमारा सही होना चाहिए? तो आंसर इसका क्या बनेगा? तो पहला जो प्रश्न है वो है कि इनमें से कौन सा कथन सही है? ग्लूकोज सभी जीवों में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और ऊर्जा में टूट जाता है? नहीं। यहाँ पर जो आंसर होगा वह ये है कि ग्लूकोज एरोबिक रिएक्शन करता है, ठीक है, मतलब एरोबिक ऊतकों के अंदर अपना कार्य करता है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और ऊर्जा में टूट जाता है। तो इसका जो आंसर यहाँ पर बनेगा वह क्या है? C option. अब मैं इसको एक बार समझा देती हूँ आप लोगों को। देखो बेटा, जब कभी भी हम श्वसन के बारे में बात करते हैं, रिस्पायरेशन के बारे में बात करते हैं, तो जो श्वसन होता है यानी कि जो रिस्पायरेशन होता है वह कितने प्रकार का होता है? तो आंसर करना दो प्रकार का होता है। एक होता है एनएरोबिक रिस्पायरेशन, जिसको हम सभी अवायवीय श्वसन के नाम से यहाँ पर जानते हैं, और दूसरे नंबर पर जो श्वसन होता है इसे हम सभी एरोबिक रिस्पायरेशन यानी वायवीय श्वसन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आप सभी को यह बात बहुत अच्छे से पता होगी कि जब कभी भी हमें, हम श्वसन करते हैं तो हमें किसकी आवश्यकता होती है? ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। और जब ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उस टाइम पर श्वसन क्या कहलाता है? तो आंसर करना वायविक श्वसन कहलाता है। पर कुछ इस तरह के भी जीवधारी यहाँ पर होते हैं जो बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में भी अपना श्वसन कर लेते हैं और उन्हें यहाँ पर क्या कहा जाता है? अवायवीय श्वसन कहा जाता है। हाँ गुलशन, आप यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम वायविक श्वसन के बारे में बात करते हैं तो इसका मतलब है कि पूर्ण रूप से दहन होना। तो अगर हमारे पास कोई भी भोज्य पदार्थ है, अगर हमारे पास ग्लूकोज है, तो यहाँ पर जैसे ही उसको ऑक्सीजन मिलता है वैसे ही आप देखेंगे कि भोज्य पदार्थों का यहाँ पर बहुत ही शानदार तरीके से दहन हो जाता है, ठीक है। और दूसरी तरफ अगर आप बात करते हो यहाँ पर किसके बारे में, अवायविक श्वसन के बारे में, तो यहाँ पर दहन नहीं होता है, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखेंगे। एक चीज और आप लोगों को यहाँ पर ध्यान में रखना पड़ेगा, क्या हो गया बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक बात और ध्यान में रखना पड़ेगा, हाँ बिल्कुल ठीक बता रहे हो कि ईस्ट में अल्कोहल का फर्मेंटेशन होता है और वहां पर एनएरोबिक रिस्पायरेशन यानी कि अवायवीय श्वसन होता है, जिसको हम सभी फर्मेंटेशन किण्वन की प्रक्रिया के रूप में यहाँ पर जानते हैं, ठीक है। क्लियर है बच्चों, यहाँ तक समझ आ गया है? चलिए अब आगे नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर चलते हैं, आगे बढ़ेंगे। अब क्या हो गया?
नहीं, बिल्कुल ठीक है बच्चों, थर्टी सिक्स का जो आंसर है वो सी ही है हमारा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथन में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर सही है? चलिए जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए? चलिए बताइए फटाफट से। तो यहाँ पे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बैक्टीरिया में साइटोप्लाज्म होता है लेकिन वायरस में नहीं, बैक्टीरिया में माइटोकॉन्ड्रिया होता है लेकिन वायरस में नहीं, वायरस में माइटोकॉन्ड्रिया होता है लेकिन बैक्टीरिया में नहीं, वायरस में कोशिका झिल्ली होती है लेकिन बैक्टीरिया में नहीं। चलो जल्दी से इसका आंसर करेंगे यहाँ पे थर्टी सेवन्थ का कौन सा आंसर हमारा यहाँ पर सही बनेगा, जल्दी से आप सभी इसका आंसर करके बताएंगे, जल्दी से इसका आंसर करके आप सभी यहाँ पर बताएंगे। चलिए बताइए फटाफट से, जल्दी से इसका आंसर करें, बताइए फटाफट से। इसका जो आंसर यहाँ पर बनेगा वह क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए ऑप्शन यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चलो अब इसे भी हम सभी यहाँ पर समझते हैं कि जो ए ऑप्शन है वह बिल्कुल यहाँ पर सही क्यों है। तो चलिए, तो सबसे पहले जब हम यहाँ पर शुरुआत करते हैं पहले नंबर पर, तो बात आती है बैक्टीरिया के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर बैक्टीरिया यानी जीवाणु के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। जो जीवाणु होता है बेटा, जीवाणु यह कैसा होता है? सेलुलर होता है। ये कैसा होता है यहाँ पर? सेलुलर होता है, यानी कि यह कोशिकीय जीव होता है। यानी कि कोशिकीय जीव का मतलब कोशिका से मिलके बनता है। और आप सभी को कल की क्लास में मैंने बताया था कि यह एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी एक कोशिकीय जीव होता है। कैसा होता है? यह एक कोशिकीय जीव होता है, यानी सिर्फ और सिर्फ एक कोशिका से मिलकर के यह यहाँ पर बना हुआ होता है। ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि यह एक प्रोकैरियोटिक सेल का बना हुआ होता है, है ना। किसका बना हुआ होता है? प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक कोशिका से यह बना हुआ होता है। तो यहाँ पर अगर आप इस, इस बैक्टीरिया को अगर आप देखते हो या फिर आप एक सेल को यहाँ पर देखते हो तो आप क्या देखेंगे कि इसके पास न्यूक्लियस तो होगा लेकिन बहुत अच्छे से विकसित नहीं होगा, और न्यूक्लियस के चारों तरफ जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, केंद्रक जो कला होती है वो यहाँ पर नहीं होगी, लेकिन हाँ यहाँ पर साइटोप्लाज्म जरूर होगा। लेकिन दूसरे नंबर पर क्या कह रहा है यहाँ पर? वायरस के बारे में, विषाणु के बारे में। अब बच्चों अगर आप यहाँ पर विषाणु के बारे में बात करते हो तो इस बात को यहाँ पर ध्यान में रखना कि जो विषाणु होता है ना वह कैसा होता है? असेलुलर होता है। कैसा होता है? असेलुलर, अकोशिकीय होता है। कैसा होगा? अकोशिकीय होता है। तो विषाणु की अगर आप बात करते हो तो यह किसी भी सेल थ्योरी को नहीं मानता है। क्यों नहीं मानता? क्योंकि यह तो कोशिका से बना हुआ ही नहीं है, यह कोशिका से बना हुआ नहीं है। ठीक है, अब इसको हम क्या कह रहे हैं? असेलुलर।
कोशिका से ये बना हुआ ही नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, तो फिर यह किससे बना है? वायरस की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो वायरस किससे बना हुआ होता है? तो आंसर आपको करना है कि यह बहुत सारे न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से बना हुआ होता है। ये किससे बना हुआ होता है? न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन से बना हुआ होता है। ठीक है, जहां पर आप सभी देखते हो कि जो न्यूक्लिक एसिड होता है वह दो प्रकार का होता है, डीएनए और आरएनए। डीएनए की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, आरएनए की अगर आप बात करते हैं तो राइबोन्यूक्लिक एसिड। ठीक है, तो यहाँ पर आप सभी क्या देखोगे कि जब हम किसी भी यहाँ पर वायरस को देखते हैं तो वायरस आपके न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन से मिलकर बना हुआ होता है। प्रोटीन बहुत ज्यादा मात्रा में होता है और कैप्सिड यानी कि एक कवच सा यह बनाता है और उसके बीच में यहाँ पर क्या पाया जाएगा तो न्यूक्लिक अम्ल यहाँ पर पाया जाता है, या तो डीएनए होगा या तो आरएनए यहाँ पर होगा। एक बात और यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि वायरस की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो जो वायरस होता है that is the connective link between living and non living. अगर आप सजीव और निर्जीव को देखते हैं तो सजीव और निर्जीव के बीच की जो कड़ी होती है वह कौन होती है? वायरस होती है। क्योंकि वायरस जो होता है ना, ये जब हमारे शरीर के बाहर होता है तो बिल्कुल एक नॉन लिविंग, एक निर्जीव प्राणी की तरह यह कार्य करता है। लेकिन अगर यह हमारे शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है तो यह एक जीवित प्राणी की तरह कार्य करने लगता है, जैसे कि यह भोजन, न्यूट्रिशन करने लगता है, यहाँ तक कि यह मल्टीप्लिकेशन करने लगता है, अपनी जैसी बहुत सारी रेप्लिका, अपने जैसे बहुत सारे वायरसेस यह बनाने लगता है और बिल्कुल क्या कर देगा, हमारे शरीर पे कब्जा कर लेगा। ठीक है, लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करते हैं हमारे शरीर के बाहर है तो नॉन लिविंग की तरह यह कार्य करता है और हम इसका छोटा-छोटा क्रिस्टल भी बना सकते हैं, छोटे-छोटे कण भी हम इसके यहाँ पर बना सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। तो जब यह असेलुलर है, इसके अंदर कोई भी कुछ कोशिका जैसा कुछ है ही नहीं यहाँ पर, तो क्या इसके अंदर साइटोप्लाज्म होगा? नहीं होगा। क्या इसके अंदर यहाँ पर कोशिका द्रव्य होगा? नहीं होगा। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान यहाँ पर आप रखेंगे। चलो बच्चों, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर चलते हैं। यदि कोशिका के चारों ओर के माध्यम में कोशिका की तुलना में अधिक सांद्रता हो तो निम्नलिखित में से क्या होगा? चलिए, काफी अच्छा प्रश्न है। प्रश्न यहाँ पर which one of the following will happen if the medium surrounding the cell has a higher concentration than the cell. चलिए बच्चों, चलिए इसका आंसर करेंगे। कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए, बताओ फटाफट से। तो देखो बच्चों, यहाँ पे क्या कह रहा है कि हमारे पास एक सेल है, हमारे पास एक यहाँ पर कोशिका है, ठीक है, ओके बच्चों, और कोशिका के बाहर का जो जगह है, कोशिका के बाहर की जो यहाँ पर जगह है, इस तरीके से यहाँ का जो कंसंट्रेशन है, यहाँ की जो सांद्रता है वो कैसी है, ज्यादा है।
और यहाँ पे जो कंसंट्रेशन है, जो सांद्रता है, वह कम है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि जो भी मीडियम होगा, जो भी यहाँ पर जल का प्रवाह होगा, वह किस तरफ होगा, कोशिका से बाहर की तरफ या फिर अंदर की तरफ। चलिए बच्चों जल्दी से इसका आंसर हम क-, सभी यहाँ पर करेंगे। कौन सा आंसर यहाँ पर 38 का बिल्कुल सही होना चाहिए, बताइए फटाफट से जल्दी से। और आंसर यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारा, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही बन जाएगा। ठीक है, अब कैसे बनेगा चलो उसको समझते हैं। प्यारे बच्चों आप सभी को यह बात पता होनी चाहिए कि जब कभी भी हम लोग कोशिका के बारे में बात करते हैं तो जो हमारी यहाँ पर कोशिका होती है, कोशिका की जो झिल्ली होती है उसको हम कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या कहते हैं बच्चों? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और हिंदी में प्लाज्मा झिल्ली यहाँ पर कहते हैं। और जो भी यहाँ पर प्लाज्मा झिल्ली होती है उसको हम सभी कहते हैं semi permeable membrane, semi permeable membrane, और इसको हम सेलेक्टिव भी कहते हैं, सेलेक्टिव सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। हिंदी में अगर हम बात करें तो इसे कहा जाता है चयनित अर्ध पारगम्य झिल्ली भी इसको यहाँ पर कहा जाता है। ठीक है, अब इसका क्या मतलब हो गया? इसका यह यहाँ पर मतलब है कि यह जैसे मान लो इसके बाहर कुछ भी यहाँ पर कण है, अब इसको कोशिका तक पहुंचना है तो कौन अंदर जाएगा, कौन अंदर से बाहर आएगा, इस बात का पूरा निर्धारण कौन करता है? तो आंसर करना है कि यह जो अर्ध पारगम्य झिल्ली है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, जिसको हम सभी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं, यही इसका यहाँ पर पूरा ध्यान रखता है। ठीक है, और ये जो पूरी की पूरी जो प्रोसेस होती है यह किस माध्यम से होती है? तो आंसर करना है ऑस्मोसिस के माध्यम से होती है। और ऑस्मोसिस की अगर आप यहाँ पर बात करें तो ऑस्मोसिस का क्या मतलब होता है कि कम सांद्रता वाले क्षेत्र से जल किधर जाएगा, ज्यादा सांद्रता वाले के पास यहाँ पर जाएगा। और इसीलिए अगर आप यहाँ पर देखें तो आप क्या कहेंगे कि जो कोशिका होती है वो अपने अंदर का पूरा का पूरा जल कहाँ पर कर देगा, बाहर की तरफ ले जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर आपको यह आंसर करना है कि कोशिका में पानी की कमी हो जाती है। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर यहाँ पर बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम माइक्रोस्कोप के नीचे खुरदरा दिखता है क्योंकि इसकी सतह पर निम्नलिखित में से किस कोशिकांग का जुड़ाव होता है। चलिए जल्दी से इसका आंसर करें, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए। और जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं जल्दी से इसका, इस जो सेशन हमारा चल रहा है इसे लाइक जरूर कर दीजिए और डेली क्लास में आइए और बताइए फटाफट से कि rough endoplasmic reticulum looks under rough, why. बताओ बच्चों जल्दी से इसका आंसर करो, कौन सा आंसर हमारा यहाँ पर सही होना चाहिए। और आंसर की अगर हम बात करें तो जो हमारा आंसर यहाँ पर बनेगा वो है राइबोसोम। कहाँ चला गया, ये रहा। क्या आंसर हो जाएगा बच्चों यहाँ पर हमारा राइबोसोम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि ये मामला क्या है, चलो इसको समझते हैं। तो जब आप यहाँ पर किसी भी कोशिका को देखते हो तो बीच में आपको केंद्रक यानी न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है और न्यूक्लियस के चारों तरफ आपको कुछ इस तरह की संरचना यहाँ पर दिखाई देती है। ये जो संरचना यहाँ पर दिखाई देती है इसे हम कहते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। और यह एंडोस्केलेटन बनाने का काम करती है। इसका मतलब कि जब हम किसी भी कोशिका को देखते हैं तो कोशिका के अंदर यह एक अंतः कंकाल बनाने का कार्य करती है, ठीक है। और दूसरे नंबर पर आपको ध्यान में रखना है कि कुछ ऐसे भी होते हैं जिनके बाहरी आवरण की तरफ क्या चिपके हुए होते हैं, राइबोसोम्स चिपके हुए होते हैं, ठीक है। और आप सभी जब यहाँ पर देखोगे कि एक ऐसी सतह जिसमें कुछ भी नहीं चिपका हुआ तो वह कैसा दिखाई देगा, एकदम प्लेन दिखाई देगा, एकदम प्लेन दिखाई देगा। तो यह क्या कहलाएगा यहाँ पर, चिकना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, चिकना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। लेकिन यहाँ पर अगर आप इसको देखोगे तो ये राइबोसोम्स यहाँ पर है, कण यहाँ पर चिपके हुए दिखाई दे रहे हैं, तो यह कैसे दिखाई देगा, तो आंसर करना खुरदुरा सा दिखाई दे रहा है। तो इसी वजह से इसको हम कह देते हैं यहाँ पर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, खुरदुरा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट पॉइंट कि जब इसके पास राइबोसोम है और आप सभी ने ये बात पढ़ी होगी कि जो राइबोसोम होता है वह क्या काम करता है, प्रोटीन बनाने का काम करता है। तो इसी वजह से जब हम रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को देखेंगे तो यह क्या बनाने का काम करेगा, प्रोटीन बनाने का काम करेगा। तो कोशिका के अंदर प्रोटीन बनाने का काम कौन कर रहा है, राइबोसोम तो करता ही है, राइबोसोम तो करता ही है, लेकिन उसके साथ साथ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी यह कार्य बहुत आसानी से करता है। और फिर स्मूथ वाला क्या करेगा, चिकना वाला क्या करेगा, तो आंसर करना है कि यह तो लिपिड बनाने का काम करता है। क्या करता है यह, लिपिड बनाने का काम करता है, लिपिड सिंथेसिस का काम यह यहाँ पर करता है, ठीक है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ कि कुछ बच्चे यहाँ पर पूछ रहे हैं कि दीदी लिपिड का क्या मतलब होता है। तो बेटा लिपिड जो होता है ना वो है the unit of the fat, ठीक है। तो जैसे फैटी एसिड होता है ना तो वहीं पर आपका लिपिड भी आता है, ठीक है। जैसे कि अगर आप कार्बोहाइड्रेट के बारे में बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट की जो सबसे छोटी इकाई होती है वह क्या है, सैकराइड, है ना। इसी तरह से जैसे आप प्रोटीन पढ़ते हो तो सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है, अमीनो अम्ल। बिल्कुल उसी तरीके से जब हम यहाँ पर वसा के बारे में, फैट के बारे में बात करते हैं तो जो सबसे छोटी इकाई होती है वह क्या हो जाएगी, लिपिड हो जाती है, ठीक है। समझ आया? ओके। अब हम बात करते हैं सेंट्रियोल्स के बारे में। सेंट्रियोल्स जो होता है यह भी केंद्रक के आसपास दिखाई देता है, सेल डिवीजन में मदद करता है।
बात करेंगे प्लास्टिड के बारे में, तो जो प्लास्टिड होता है वह सभी तरह की कोशिकाओं में देखने मिलेगा, लेकिन खास तौर से जो प्लांट सेल होती है, पादप कोशिका होती है, उसमें दिखाई देता है, जिसमें सबसे प्रमुख है क्लोरोप्लास्ट, जिसके अंदर पर्णहरित पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है यहाँ पे लाइसोसोम। लाइसोसोम की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो लाइसोसोम का मतलब होता है एक ऐसा कोशिकांग जिसको हम सभी कहते हैं कि पाचन करने का कार्य कर रहा है। तो कोशिका के अंदर पाचन करने का काम कौन करता है? लाइसोसोम। लेकिन जब यह अनियंत्रित तरीके से काम करता है, इसके अंदर बहुत सारे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं और अपनी ही कोशिका को खा करके यह खत्म कर देता है, उस टाइम पे हम इसे कहते हैं suicidal bag of the cell, यानी कि कोशिका की आत्महत्या की थैली हम इसको यहाँ पर कहते हैं। एटम बम भी हम इसको कह देते हैं। किसको? लाइसोसोम को एटम बम भी बोल देते हैं। क्यों? जैसे एटम बम आप सभी ने पढ़ा है ना, एटम बम किसी पटक दिया गया, क्या होगा वहां पर? फिर सब नष्ट, सब खत्म, बराबर है ना। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमारा लाइसोसोम भी काम कर रहा है। साथ में ही इसे हम सभी स्कैवेंजर यानी सफाई कर्मचारी भी कहते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कोई कोशिका बूढ़ी हो गई है या संक्रमित हो गई है, बीमार हो गई है, उसको हटाना है, तो उस टाइम पर भी ये क्या कर देगा, अपने कोई खा के खत्म कर देगा, सफाई हो जाएगी। चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट आगे चलते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर आएगा नेक्स्ट पॉइंट कि पौधों में तने और जड़ों की लंबाई में वृद्धि किसके कारण होती है। In increasing, uh, increase in the length of the stem and root in the plant is due to। चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करो, कौन सा आंसर यहाँ पर सही होना चाहिए? हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं बेटा, ठीक है। चलिए अब बताइए कि पौधे में तने और जड़ों की लंबाई की वृद्धि किसके कारण होती है? बताओ जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ। और ये मैंने ना ऑलरेडी आपको परसों वाली क्लास में भी समझाया था टिश्यूज के बारे में, है ना, टिश्यूज के बारे में ऑलरेडी यहाँ पर समझाया था। चलिए जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर हमारा सही होना चाहिए? और आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। कैसे सही होगा चलिए समझते हैं फटाफट से। प्यारे बच्चों, जब हम किसी भी पौधे को देखते हैं, जब हम किसी भी पौधे को देखते हैं तो इसकी लंबाई कैसे बढ़ेगी? सिंपल सी बात है, तने का जो सबसे शीर्ष वाला भाग होगा यहाँ से ऊपर लंबाई बढ़ेगी, जड़ का जो नीचे वाला भाग होगा इससे जड़ की लंबाई बढ़ेगी, और इसी को हम सभी क्या कहते हैं? शीर्ष कहते हैं। इसी को हम सभी क्या कहते हैं? एपिक्स कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर साफ समझ जाओ कि कल की या परसों की क्लास में मैंने आपको पादप ऊतक के बारे में बताया था और उसमें मैंने आप लोगों को मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज के बारे में बताया था, जिसको हम सभी विभज्योतक ऊतक के नाम से यहाँ पर जानते हैं। और वो क्या करते हैं? सेल डिवीजन करते हैं, सेल डिवीजन करते हैं, कोशिका विभाजन करते हैं, कोशिका विभाजन करते हैं, जिसकी मदद से क्या होगा? आकार बढ़ता चला जाएगा, है ना। और ये कई प्रकार के हो सकते हैं बेटा। कैसे हो सकते हैं देखिए, तो पहला होता है एपिकल मेरिस्टेमेटिक, जो कि कहाँ पर है? शीर्ष में, तो भाई लंबाई बढ़ाने का काम कर रहे हैं, ठीक है। कुछ जो होते हैं आपके वो है लेटरल, जिसको हम सभी पार्श्व कहते हैं। लेटरल का क्या मतलब हो गया? अगल बगल।
तो पेड़ ना सिर्फ सीधे सीधे नहीं उगता, पेड़ में शाखाएं भी तो आती हैं, ब्रांचेस भी तो आती हैं। तो जब ब्रांचेस जहां से निकल रही हैं वहां पर आपको किस तरह का टिश्यू दिखाई देगा? तो आंसर करना पार्श्व, जिसको हम सभी लेटरल कह रहे हैं। फिर होगा इंटरकैलरी। इंटरकैलरी का क्या मतलब हो गया कि भाई जब शाखाएं निकली तो पत्ती भी तो होगा, फल भी तो होगा, तो ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ठीक है। या फिर जड़ की अगर आप बात कर रहे हो तो जो जड़ होता है उसकी रूट हेयर्स होते हैं, जड़ों के भी बाल होते हैं, तो वहां पर अगर आप बात करें तो वहां पर आपको कौन सा ऊतक दिखाई देगा? तो आंसर करना कि वहां पर इंटरकैलरी या इंटरकैलरी वहां पर आपको दिखाई देगा, ठीक है। और बात करते हैं सेकेंडरी ग्रोथ, द्वितीयक वृद्धि, तो भाई यह क्या है? भाई सिंपल सी बात है कि चाहे आप पौधों के बारे में बात करते हो, चाहे आप किसी जंतु जानवर या मनुष्य के बारे में यहाँ पर बात करते हो, तो बचपन में तो सब एक जैसे रहते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद यहाँ पर विशेष लक्षण हमारे शरीर में प्रदर्शित होने लग जाते हैं और उसी को हम सभी क्या कहते हैं, द्वितीयक वृद्धि यहाँ पर कहते हैं। तो यहाँ पर अगर बात हो रही है किसके बारे में, पेड़ पौधों के बारे में, तो यहाँ पर हम कहेंगे कि गिर्थ इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। चलो ओके, आगे बढ़ते हैं next. In plant cell the turgidity are provided by, यहाँ पे कह रहा है पादप कोशिका में स्फीति और कठोरता किसके द्वारा दिया जाता है? पहला है यहाँ पर राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गिकाय, कोशिका रस से भरी रिक्तिकाएं। चलिए काफी अच्छा प्रश्न है और जल्दी से इसका आंसर करेंगे। कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए? पहला है ribosomes, mitochondria, Golgi apparatus, vacuoles full of the cell sap. चलो बच्चों जल्दी से बताओ फटाफट से। बेटा जिनको भी बैच के बारे में बात करनी है सभी बच्चे ऑफलाइन कमेंट करेंगे, या फिर आप सभी हमारे Khan Global Studies एप्लीकेशन जो है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आस्क में डाउट वहां पर लिखा हुआ है एक आइकन, वहां पर अपनी बात रख सकते हैं, या फिर कॉलिंग नंबर पे फोन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप लोगों को ज़्यादा ही जानना है तो क्लास खत्म होने के बाद आप सभी कमेंट कर दो, तो जो हमारी टीम होगी वह क्या काम करेगी वहां पर बता देगी, ठीक है। चलिए अब इस तरह से बार बार कमेंट नहीं, ठीक है बच्चों, पढ़ाई पे भी थोड़ा सा फोकस करो, ओके। चलिए तो यहाँ पर हम बात करते हैं आंसर क्या बनेगा, और आंसर जो यहाँ पर हमारा बनेगा वो है यहाँ पर डी ऑप्शन। आंसर जो हमारा यहाँ पर बनेगा वो है डी ऑप्शन, ठीक है। अब काफी बच्चे कहेंगे ऐसे कैसे मैम, क्या है ये, तो चलो इसको भी हम सभी यहाँ पर समझते हैं। देखिए देखो बच्चों, यहाँ पे कह रहा है स्फीति और कठोरता। तो पादप कोशिका की अगर हम पहचान यहाँ पर देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनमें सेल वॉल पाया जाता है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। पर उसके अलावा जो बहुत ही अच्छी विशेषता यहाँ पर रखती है वो है वैक्यूल। वो क्या होती है यहाँ पर, वैक्यूल, जिसको हम रसधानी या रिक्तिका के नाम से यहाँ पर जानते हैं। अब ये क्या होता है, तो चलो इसे समझते हैं।
तो हम जब किसी भी पादप कोशिका को देखते हैं ना, किसी भी पादप कोशिका को, तो वहां पर हमें बड़ी साइज के कुछ खाली जगह दिखाई देती। जैसे आप सभी साबुन से नहाते हैं, अच्छा कुछ बच्चे तो ठंडी में नहाते ही नहीं हैं। बेटा अब ठंडी गई। हाँ, सबसे पहले तो आप सभी को बसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है, मैं बोलना भूल गई थी। और आज आ, मैं यही प्रार्थना करूंगी माँ सरस्वती से कि आप सभी को सद्बुद्धि दें, मेहनत करने की शक्ति दें, अच्छे से आप लोग पढ़ाई करिए, कला सीखिए और साथ में ही आगे प्रगति करते रहिए। चलिए, तो यहाँ पर हम बात करते हैं अब किसके बारे में, साबुन के बारे में। साबुन से जब आप नहाते हैं तो बबल बनाते हैं, क्या बनाते हैं, बबल बनाते हैं, ठीक है, छोटे छोटे से बबल बनते हैं, ठीक है। और हम ना जब छोटे थे, छोटे छोटे बच्चों को आप देखना कि जब वो नहाते हैं तो बबल बनाते हैं, मतलब बुलबुले बनाते हैं, ठीक है। और वहां पर आप क्या देखोगे <laughs> कि बुलबुले जब वो बनाते हैं तो आप उनको जैसे ही छुओगे ना वो बुलबुले फूट जाएंगे, बुलबुले उड़ रहे हैं, जैसे ही छुओगे फूट जाएंगे, है ना। तो बिल्कुल इसी तरीके से जो वैक्यूल्स होते हैं, रसधानी यानी रिक्तिका जो होते हैं, वह कैसे होते हैं, बबल होते हैं, यानी छोटे छोटे से बबल होते हैं। तो अगर आप किसी भी पौधे को देखते हो, पौधे के अंदर आपको क्या दिखाई दे रहा है, बबल दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये बिल्कुल पतली सी झिल्ली से बना हुआ होता है। किससे बना हुआ है, बिल्कुल पतली सी झिल्ली से बना हुआ है, जिसको हम सभी टोनोप्लास्ट के नाम से जानते हैं। यहाँ से भी प्रश्न पूछता है कई बार, टोनोप्लास्ट किसे कहते हैं, तो आंसर करना कि यह जो रिक्तिका होती है ना, इसके चारों तरफ पतली सी एक लेयर होती है, उसको हम सभी क्या कहते हैं, टोनोप्लास्ट कहते हैं। तो जो टोनोप्लास्ट होता है यह क्या है, एक बबल बना रहा है। दूसरे नंबर पर आपको यह ध्यान में रखना है कि इसके अंदर खाली जगह है, तो टेम्पररी तरीके से कुछ देर के लिए कुछ भी सामान हम इसमें रख सकते हैं। जैसे कि मान लो इसके पास खाना बहुत ज़्यादा हो गया, खाना को थोड़ी देर में यहाँ पर रख दिया, गैसेस हो गई ज़्यादा यहाँ पे रख दिया, विषाक्त पदार्थ यहाँ पर हो गया तो उसको यहाँ पर रख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो कुछ समय के लिए कुछ भी इत्र हो गया, परफ्यूम्स हो गए, सुगंधित पदार्थ हो गए, जल हो गया, है ना, जूस हो गया, कुछ भी थोड़ी देर के लिए यहाँ पर रखा जा सकता है। और जब उसको रखा जाता है ना तो उसे हम सभी कहते हैं कोशिका रस, उसे हम सभी क्या कहते हैं, सेल सेप के नाम से यहाँ पर जानते हैं, ठीक है। एक और इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ, जब आप किसी भी जंतु कोशिका यानी एनिमल सेल को देखते हो ना, तो एनिमल सेल में केंद्रक बीचों बीच दिखाई देता है। लेकिन अगर हम सभी यहाँ पर बात करते हैं पादप कोशिका के बारे में, तो जो पादप कोशिका होती है उसमें न्यूक्लियस किनारे की ओर यानी कि पेरिफेरल दिखाई देता है। ऐसा क्यों होता है? तो आंसर आपको करना है ऐसा इसलिए क्योंकि जो वैक्यूल होता है वो काफी जगह बीच में से घेर लेता है और इसी वजह से, और साथ में ही यह कोशिका को बनाए रखने में मदद करता है, कोशिका को कठोर बनाने में मदद मदद करता है, और उनकी जो फिजियोलॉजी होती है, उनकी जो कार्यकी होती है, उसको भी यह बनाने में यहाँ पर मदद करता है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि पराग कणों का उत्पादन होता है, पराग कणों का उत्पादन कहाँ पर होता है? चलिए जल्दी से इसका आंसर करिएगा, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताओ फटाफट से। तो यहाँ पे कह रहा है कि pollens are produced in, pollens are produced in. Leucoplast के बारे में भी बता दीजिए प्लीज, मैं ब्लैक लड़का हूँ बेटा, ये कब से ब्लैक व्हाइट सब चीजें होने लग गई पढ़ाई में, अभी बताते हैं, ठीक है। तो चलो इसका सभी बच्चे यहाँ पर आंसर करें। एक बच्चा कह रहा है मैं ब्लैक लड़का हूँ, मुझे ल्यूकोप्लास्ट के बारे में बता दो। बेटा ल्यूकोप्लास्ट एक तरह का प्लास्टिड यानी लवक होता है जिसके अंदर कोई भी रंग कोई भी वर्णक नहीं पाया जाता है। खासतौर से अगर आप किसी भी पौधे को देखते हो तो पौधों की जड़ों में आपको ल्यूकोप्लास्ट दिखाई देता है, कोई भी रंग नहीं होता इनमें, ठीक है। दूसरे नंबर पर आपको यह भी ध्यान में रखना पड़ेगा कि वह कई बार भोजन को अपने अंदर संचित रखने का कार्य भी यहाँ पर करती है, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। जब से खान सर ने यहाँ पर एक बच्चे को लैपटॉप दे दिया है तब से सभी बच्चे यह दावा कर रहे हैं कि हम खान सर के प्रिय हैं काला लड़का, ठीक है। बच्चों फोकस करो, ठीक है, पढ़ाई पे ध्यान दो। चलो अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट, पराग कण का उत्पादन कहाँ पर होता है, और इसका जो आंसर यहाँ पर बनेगा वो है एंथर। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? एंथर, ठीक है, एंथर, जिसको हम सभी पराग कोश के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं, ठीक है। अब ये पराग कोश क्या होता है, चलिए इसे भी हम सभी यहाँ पर समझते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों जैसे कि मान लो हम अगर किसी भी पुष्प को देखते हैं, मान लीजिए कोई भी हमारे पास इस तरीके से पुष्प है, ठीक है, अब कोई भी हमारे पास इस तरीके से पुष्प है, तो पुष्प जो होता है ना वो अलग अलग तरीके के हो सकते हैं, चाहे तो वह द्विलिंगी हो सकते हैं यानी कि बाइसेक्सुअल हो सकते हैं, या तो वह एक लिंगी हो सकते हैं यानी कि एक लिंग वाले हो सकते हैं, यूनिसेक्सुअल यहाँ पर हो सकते हैं। तो जैसे मान लो कि अगर आप यहाँ पर किसी भी फ्लावर को देखते हो और उस फ्लावर में आपको क्या दिखाई देगा, दोनों ही लिंग दिखाई दे रहे हैं। जैसे अगर आप गुड़हल के फूल के बारे में बात करते हो तो जो गुड़हल का आपका फूल होता है वह कैसा होता है, द्विलिंगी होता है। हिबिस्कस प्लांट की अगर आप बात करें तो वह कैसा होता है बच्चों, द्विलिंगी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बनाया है एक फूल, है ना, एक फूल इस तरीके से मैंने यहाँ पे बनाया है, ठीक है, ये लो, ठीक। बीच में जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है यह है स्त्री केसर, और दूसरा जो आपको यहाँ पर हिस्सा दिखाई दे रहा है यह है आपका यहाँ पर पुंकेसर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। जब कभी भी हम पुंकेसर यानी कि एंड्रोशियम के बारे में यहाँ पर बात करते हैं तो एंड्रोशियम का जो ऊपर वाला भाग होता है, एंड्रोशियम का जो ये वाला भाग होता है, इसी को ही हम सभी किस नाम से जानते हैं, एंथर के नाम से जानते हैं। इसी को हम सभी पराग कोश के नाम से जानते हैं। और जब यह पराग कोश मैच्योर हो जाता है, जब यह पराग कोश बहुत ज्यादा परिपक्व हो जाता है, तब इसी में से ही क्या निकलता है यहाँ पर, तो आंसर करना पॉलन ग्रेन्स यानी कि परागकण यहाँ पर निकलते हैं। और जिस तरह से किसी मनुष्य के अंदर, किसी जंतु जानवर के अंदर स्पर्म होते हैं, स्पर्म होते हैं, किसी जंतु जानवर के अंदर शुक्राणु होते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से जब आप किसी पुष्प को देखते हो तो पुष्प में आपको क्या दिखाई देगा? परागकण यहाँ पर दिखाई देंगे और यही क्या काम करेंगे, आगे के आगे जाकर के रिप्रोडक्शन का काम, प्रजनन का काम यहाँ पर करते हैं। ठीक है बच्चों, जबकि इन तीनों की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो ये तीनों के तीनों किसके भाग हैं? स्त्री केसर के यहाँ पर भाग हैं। ठीक है, ये दोनों, ये दोनों क्या है? स्टाइल और स्टिग्मा स्त्री केसर के भाग होते हैं, जबकि कोरोला जो होता है वह पुष्प का भाग होता है। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आपका आता है, अच्छा एक बच्चे ने पूछा है कि कोरोला क्या होता है, कौन बच्चा यहाँ पर बताएगा कोरोला क्या होता है? चलो फटाफट से देखते हैं कितने बच्चों को पता है। What is the meaning of corolla? Application वाले बच्चे बताओ फटाफट से, जल्दी से इसका आंसर करो। एक होता है कैलिक्स, एक होता है कोरोला, बताओ जल्दी से बताओ फटाफट से। बहुत सारी पंखुड़ियों का समूह, वेरी गुड, बहुत अच्छे। और कैलिक्स क्या होता है यहाँ पर? बहुत बढ़िया, ठीक है, सेपल्स का समूह, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए, वायरस नहीं पूछ रही हूँ बेटा, कोरोला पूछ रही हूँ, कोरोना नहीं पूछ रही हूँ। Biology का कोर्स पूरा लेना है मैम, फाउंडेशन बैच। बेटा आज ही मेरा पहला फाउंडेशन बैच खत्म हुआ है, एक महीने के अंदर दूसरा आ जाएगा, ठीक है, तब ले लेना। चलो अब जल्दी से इसका आंसर करो। अब यहाँ पे कह रहा है कि फाइटोफाइट्स ऐसे प्लांट हैं जो किसके लिए बढ़ने के लिए अनुकूल होते हैं। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, फ्रेटोफाइट्स, ठीक है, फ्रेटोफाइट्स जो यहाँ पर होता है ये किस तरह के प्लांट होते हैं, ये कहाँ पर जाकर के अपना अनुकूलन करते हुए दिखाई देते हैं। चलिए जल्दी से इसका आंसर करिए। पहला यहाँ पर मॉइस्ट शेडेड प्लेस, यानी नम छायादार स्थान पर, चट्टानी वातावरण पर, शुष्क वातावरण पर, या फिर सक्रिय ज्वालामुखी जहां पर फूटते हैं वहां पर यह पैदा होते हैं। चलिए जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर आप लोगों का यहाँ पर सही होना चाहिए 43 का, बताइए जल्दी से इसका आंसर करें। ठीक है, साइड हो जाती हूँ, लीजिए जल्दी से इसका आंसर करें। यहाँ पर कौन सा आंसर आपका यहाँ पर सही होना चाहिए, और आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, शुष्क वातावरण में। कहाँ पर बेटा, शुष्क वातावरण में। तो अगर आप यहाँ पर बात करते हो डिजर्ट, यानी कि जो आपका रेगिस्तान वाला जो स्थान होता है, वहां पर इस तरह के पेड़ पौधे बहुत ही ज्यादा उगते हैं। चलिए नेक्स्ट टाइम यहाँ पर बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा जीव, निम्नलिखित में से कौन सा जीव सीलेंट्रेटा का सदस्य है, यानी कि निडेरिया का यहाँ पर सदस्य है। अब ये एनिमल किंगडम के बारे में बात हो रही है, पादप जगत के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। और जब हम पादप जगत, सॉरी जंतु जगत के बारे में बात करते हैं, एनिमल किंगडम के बारे में यहाँ पर बात करते हैं, तो बहुत सारे संघ वहां पर हैं। उनमें से ही एक संघ जो होता है वो है निडेरिया, और निडेरिया को अब हम सभी क्या बोलने लगे हैं, सीलेंट्रेटा। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि सीलेंट्रेटा के कौन कौन से यहाँ पर उदाहरण हैं। चलो बच्चों जल्दी से आंसर करो इसका। प्लेनेरिया और लीवर फ्लूक, Sea urchin, sea cucumber, hydra और सी एनिमोन या फिर साइकस। चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर सही बनेगा। और आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी ऑप्शन। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, ठीक है। तो अगर आप सभी बात करते हैं सी एनिमन के बारे में, हाइड्रा के बारे में, समुद्री एनिमन के बारे में, जेलीफिश, ठीक है, जेलीफिश के बारे में, तो ये सभी के सभी किसके सदस्य होते हैं? तो आंसर करना निडेरिया के सदस्य होते हैं। किसके सदस्य होते हैं? निडेरिया के यह सदस्य होते हैं, ठीक है। एक और बात मैं आपको यहाँ पर बता दूं साथ में ही, अगर आप प्लेनेरिया और लीवर फ्लूक के बारे में बात करते हैं तो मैंने आप लोगों को कल की क्लास में बताया था प्लेटी हेलमिन्थीस, ये किसके होते हैं? तो लिख लो यहाँ पर प्लेटी हेलमिन्थीस, ठीक है। और इनका ही मैंने क्या बताया था? फ्लैट वॉर्म, याद आया? चिपटे कृमि, उसी के ये यहाँ पर उदाहरण है, ठीक है। आगे नेक्स्ट पॉइंट की ओर यहाँ पर बढ़ते हैं। सी ऑर्चिन और समुद्री ककड़ी, यानी कि सी ऑर्चिन और सी कुकुम्बर, ये किसके यहाँ पर उदाहरण है? तो आंसर आपको करना है इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। और इकाइनोडर्मेटा की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो जो इकाइनोडर्मेटा होता है इसी के अंदर क्या आता है? तो आंसर करना इसी के अंदर तारा मछली भी आती है, स्टार फिश भी इसी के अंदर ही आती है, ठीक है। और ये तो हमारा आंसर है ही, ठीक है, सी ऑप्शन तो हमारा बिल्कुल है ही, है ना, सी ऑप्शन तो है ही, ठीक, ओके। अब हम बात करते हैं डी, किसके बारे में? साइकोन और यूप्लेक्टा। इसकी अगर आप यहाँ पर बात करो तो यह किस संघ के सदस्य हैं, किस फाइलम के सदस्य हैं? तो आंसर करना है पोरीफेरा। किसके सदस्य हैं ये बेटा? पोरीफेरा के यह सदस्य हैं, ठीक है। और ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? जंतु जगत के अंदर आते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम यहाँ पर बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। किसी पौधे के अंकुर का प्रकाश की ओर झुकना क्या कहा जाता है? कल ही मैंने पढ़ाया था। यहाँ पे क्या कह रहा है? Bending of the shoot of a plant towards light can be referred to as. चलो जल्दी से बताओ, इसका आंसर करो, कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए? कल की क्लास में ही मैंने बताया था, फोटोनास्टी गलत, positive phototropism, negative phototropism, phototropism क्या यहाँ पर कहलाएगा? चलो बच्चों जल्दी से बताओ यहाँ पर 45 का कौन सा आंसर बनेगा। और आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? बी ऑप्शन। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं। कौन सा हार्मोन यहाँ पर काम करता है बेटा? कौन सा प्लांट हार्मोन यहाँ पर कार्य करता है? कल की क्लास में भी मैं बताया था, एक्सोन, ठीक है, बहुत अच्छे, ठीक है, ऑक्सिन, बहुत बढ़िया। तो लिखेंगे यहाँ पर ऑक्सिन।
ठीक है, कल की क्लास में मैंने आपको बताया था। ऐसे कितने बच्चे हैं जिनको यह बात यहाँ पर मालूम है कि प्लांट के अंदर कितने तरह के हार्मोन होते हैं? तो आंसर क्या करना है? पांच तरह के। कितने तरह के? पांच तरह के। चलो फटाफट से कमेंट में आंसर करके बताओ, फटाफट से कमेंट में आंसर करके बताओ कौन से वह होंगे पांच तरह के। पहला था ऑक्सिन, दूसरा क्या था? साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन, चौथा क्या था यहाँ पर? अब्सिसिक एसिड और इथाइलिन। और इथाइलिन की अगर आप बात करो तो यह एक ऐसा प्लांट हार्मोन है जो गैसियस रूप में मिलता है। कैसा लेता है यहाँ पर? गैसियस रूप में यहाँ पर रहता है। बहुत बढ़िया। चलो अब आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है यहाँ पर पौधे की जड़ों की एपिडर्मल कोशिकाएं अपने अवशोषण की सतह को किसके माध्यम से बढ़ाती हैं? The epidermal cell of the plant root increases their absorption surface by having. चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए बताइए फटाफट से। अच्छा कुछ बच्चे यहाँ पे कह रहे हैं कि मैम हम आपकी रोज क्लास ले रहे हैं पर आप हमारा नाम नहीं लेते हो। एक क्लास रखूंगी स्पेशल जिसमें रखूंगी नाम वाली क्लास, जिसमें सभी बच्चों का नाम लिया जाएगा, ठीक है। <laughs> बच्चों पढ़ो, सबका नाम लेंगे, सबसे बात करेंगे, परेशान मत होइए। चलिए चलिए इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही होना चाहिए? और आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा? रूट हेयर। आंसर क्या हो जाएगा? मूल रोम। बी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। अब इसका क्या मतलब है, चलिए इसे भी समझते हैं। अब यहाँ पर कह रहा है जड़ों के बारे में, किसके बारे में? जड़ों के बारे में। प्यारे बच्चों जड़ जो होते हैं वह मिनरल्स का, जल का अवशोषण करते हैं, ठीक है। और साथ में आपको क्या ध्यान में रखना है कि अवशोषण का एरिया वह कैसे बढ़ाएंगे, ज्यादा से ज्यादा अवशोषण, ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन वह किससे करेंगे? तो आंसर करना कि वह यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा अवशोषण किसके माध्यम से करेंगे? रूट हेयर्स के माध्यम से करेंगे। सिंपल सी बात है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो। ठीक, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कि एक धावक को दौड़ने के बाद जांघ की मांसपेशियों में ऐंठन और दर्द महसूस होता है, और यह किसकी वजह से हो रहा है? और यह किसकी वजह से हो रहा है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करेंगे। यहाँ पे 47 का कौन सा आंसर हमारा सही होना चाहिए बताइए, जल्दी से बताइए यहाँ पर कौन सा आंसर हमारा यहाँ पर सही होना चाहिए। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं, बताइए। और ये तो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है ना, एनएरोबिक रिस्पायरेशन, बहुत बढ़िया, अवायवीय श्वसन, बहुत अच्छे। तो जब हम यहाँ पर एक्सरसाइज करते हैं, जब हम कोई भारी काम करते हैं, जब हम यहाँ पर उठा पटक करते हैं, है ना, शारीरिक व्यायाम करते हैं, तो उस टाइम पर हमारी मांसपेशियों में क्या होगा? ऑक्सीजन की कमी।
और जब ऑक्सीजन की कमी होती है तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो ग्लूकोज होता है वह किसमें परिवर्तित हो जाता है, पायरुविक एसिड। और फिर भी उसको ऑक्सीजन नहीं मिलता तो वह किसमें कन्वर्ट हो जाता है, लैक्टिक एसिड। और यही लैक्टिक एसिड क्या करता है, दर्द महसूस कराता है। जब हम कहते हैं ना कि अरे यार तो मैंने बहुत काम किया, हम तो बहुत थक गए, या पहली बार कोई जिम गया है, पहली बार कोई योगा क्लास गया है, काफ़ी दिन बाद यहाँ पर मार्केट चले गए, काफ़ी दिन बाद घर की सफाई चल रही है, दर्द होता है ना हाथ पैरों में, वो क्यों हो रहा है, इसी लैक्टिक एसिड की वजह से होता है। ठीक है, चलो तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चों, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, डन, ओके। चलो ठीक है सचिन, अब आगे बढ़ते हैं। यकृत द्वारा स्रावित पित्त के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? बच्चों जहां पर भी इस तरह का प्रश्न होता है ना, नहीं, नो, ना, है ना, इसकी अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो साफ यहाँ पर क्या कर लो, नहीं है, ऐसा बोल रहा है। क्या कह रहा है यहाँ पर कि इनमें से कौन सा यहाँ पर करेक्ट नहीं है, किसके बारे में, बाइल जूस यानी पित्त रस के बारे में। इंग्लिश में भी दिखाएंगे, रुक जाओ बच्चों एक मिनट बस, ठीक है, पढ़ लिया हिंदी मीडियम वाले बच्चों ने, ठीक है, ओके, इंग्लिश में भी देख। Which one of the following statement regarding bile secreted by the liver is not correct? यहाँ पे कह रहा है कि bile contains enzymes for the digestion of the lipid, bile emulsification of the fat, फिर कह रहा है यहाँ पर acidic pH of the food coming from the stomach. चलो जल्दी से इसका आंसर करो यहाँ पर। थैंक यू बच्चों, सभी बच्चों को थैंक यू, डेली क्लास में आओ पर, ठीक है। अब देखो इनमें से कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, पित्त में लिपिड के पाचन के लिए एंजाइम होते हैं। सबसे पहली बात, पहला ही स्टेटमेंट यहाँ पर गलत। कैसे गलत, चलो समझते हैं। अगर आप यकृत के बारे में बात करते हैं, लीवर के बारे में बात करते हैं, तो प्यारे बच्चों सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि जब हम अपने शरीर को देखते हैं तो हमारे शरीर में जो सबसे बड़ी कोशिका होती है वो है, सबसे बड़ी जो कोशिका नहीं, सबसे बड़ी बड़ी जो ग्रंथि होती है वह कौन सी होती है, लीवर होती है, यकृत होती है, ठीक है। दूसरे नंबर पर यह सबसे बड़ा आंतरिक अंग होता है, यानी कि यह सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन होता है, ठीक है। अब सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा होता है, हमारी त्वचा, लेकिन इंटरनल ऑर्गन आंतरिक अंग सबसे बड़ा कौन सा होता है, लीवर ही होता है। बाइलोब्ड होता है, दो आकृति का दिखाई देता है, दो लोब जैसे यहाँ पर क्या होगा, एक साथ यहाँ पर लगे हुए हैं, ठीक है, एक साथ यहाँ पर लगे हुए हैं। चलिए अब आगे नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, आगे चलते हैं कि जब कभी भी हम लोग लीवर के बारे में बात करते हैं तो इसी को हम सभी कहेंगे हमारे शरीर की प्रयोगशाला। यहाँ पर अलग-अलग विटामिन भी स्टोर होते हैं, जैसे कि खास तौर पर विटामिन डी और विटामिन ए। ग्लूकोज जब ज्यादा यहाँ पर बन जाता है तो ग्लाइकोजन के रूप में ही यहाँ पर यह स्टोर होता है।
ठीक है, ओके बच्चों। अच्छा, एक चीज और मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ कि जब कभी भी आप लीवर के बारे में बात करते हैं, जब कभी भी आप यकृत के बारे में बात करते हैं, तो जो यकृत होता है ना, यह एक जूस निकालता है, एक रस यहाँ पर निकालता है, और ये जो जूस और रस निकालता है इसे हम सभी कहते हैं बाइल जूस, यानी पित्त रस के नाम से यहाँ पर जानते हैं। ठीक है, एक बात और मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ, यह कोई भी एंजाइम नहीं निकालता है, यह कोई भी एंजाइम नहीं निकालता है। तो ध्यान रखना कि अगर पाचन की हम बात करें ना, तो बाकी के सभी के सभी जो ग्रंथियां होती हैं यहाँ पर, जिनको हम बाह्य स्रावी ग्रंथि एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं, वो एंजाइम निकालती है यहाँ पर, ठीक है, लेकिन यकृत नहीं निकालता। यकृत क्या निकालता है यहाँ पर? पित्त रस निकालता है। और ये जो पित्त रस होता है यह वसा के पाचन में मदद करता है, फैट के इमल्सिफिकेशन में यह हेल्प करता है। ठीक है, साथ में ही मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि जैसे जो कुछ भी हम यहाँ पर खाना खा रहे हैं, काफी एसिडिक खाना खा रहे हैं, तो उसको यह नॉर्मल करता है। क्योंकि अगर आप पित्तरस के बारे में बात करते हैं तो इसका जो पीएच होता है ना बच्चों, वह कैसा होगा? 7.8, 8.4 इस तरह से होता है। तो कभी भी आपके एग्जाम में इसका एक्यूरेट पीएच नहीं पूछता, लेकिन ये जरूर पूछता है कि यह क्षारीय प्रवृत्ति का होता है या अम्लीय प्रवृत्ति का होता है। और आंसर आपको क्या करना है कि यह क्षारीय प्रवृत्ति का होता है, यानी कि यह अल्कलीन इन नेचर यहाँ पर होता है। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे कि दो अलग अलग तरह के वर्णक भी हमें निकलते हुए दिखाई देते हैं, जिसको हम बाइल पिगमेंट कहते हैं, जैसे कि बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। तो जो मल त्याग हम करते हैं, जो स्टूल होता है, जो फीकल मटेरियल होता है ना, उसको पीला रंग देने का काम भी कौन यहाँ पर करता है? बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन यहाँ पर करता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान यहाँ पर आप रखेंगे। तो यहाँ पर जो पहली बात यहाँ पर लिखी हुई है, पहला जो यहाँ पर लिखा हुआ है ये बिल्कुल गलत लिखा हुआ है कि एंजाइम होते नहीं होते भाई, नहीं होते, यहाँ पर कोई एंजाइम नहीं होता। यहाँ पे क्या होता है सिर्फ, तो आंसर करना रस होता है, जिसका नाम है पित्त रस, बाइल जूस। ठीक है, और आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसीलिए ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ओके। चलिए अब आगे नेक्स्ट पॉइंट। एक सामान्य मनुष्य का रक्तचाप 120/80 mmHg पाया जाता है। यह संख्याएं जो यहाँ पर है, मतलब 120 और 80, यह किसको प्रदर्शित कर रही है, ये किसको यहाँ पर प्रदर्शित कर रही है? चलिए बच्चों जल्दी से इसका आंसर करेंगे। यहाँ पर 49 का कौन सा आंसर हमारा सही होना चाहिए, बताइए जल्दी से इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही होना चाहिए। इंग्लिश में भी ये रहा, The blood pressure of a normal human being is found to be 120/80 mmHg. The numbers represent the blood pressure at. चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करो, कौन सा आंसर यहाँ पर हमारा सही होना चाहिए, बताइए जल्दी से बताइए।
तो प्यारे बच्चों, जब हम अपने हृदय को देखते हैं तो जो हमारा हृदय होता है वह कैसा है, लब डब लब डब साउंड करता है, ठीक है, धुक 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 नहीं करता, लब डब लब डब करता है, ठीक है। दूसरे नंबर पर आपको यह ध्यान में रखना है कि जब हमारा हृदय संकुचित होता है, जब हमारा हृदय संकुचित होता है, ठीक है, तो यह ओल्टा यानी महाधमनी के माध्यम से बहुत ही ज्यादा मात्रा में रक्त को हृदय से बाहर निकाल देता है और इसी को हम सभी कहते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। क्या कहते हैं बेटा इसको हम सभी सिस्टोलिक प्रेशर के नाम से यहाँ पर जानते हैं या सिस्टोल फेज के नाम से जानते हैं। और जो प्रेशर होता है वो होता है 120 mmHg, ठीक है, ओके। और जब खून यहाँ पर बाहर निकलता है उस टाइम पर जो वेंट्रिकल होते हैं, वेंट्रिकल क्या होते हैं यहाँ पर, नीचे वाला ये वाला भाग, ठीक, तो ये जो वेंट्रिकल होते हैं या कैसे हो जाते हैं यहाँ पर, दब जाते हैं। और साथ में आपको यह भी यहाँ पर ध्यान में रखना पड़ेगा कि जो बाइकस्पिड वॉल और ट्राइकस्पिड वॉल है वो भी क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, ठीक, ओके। तो इस टाइम पर क्या आएगा, सिस्टोलिक प्रेशर। फिर जब पूरा का पूरा रक्त निकाल दिया गया तो अब क्या होंगे, ये रिलैक्स हो, अब ये क्या होंगे यहाँ पर, रिलैक्स होगा, हमारा हृदय अब रिलैक्स होगा। और जब हृदय रिलैक्स यहाँ पर होता है तो उस टाइम पर आप क्या देखते हो कि जब रिलैक्स हो रहा है, वापस सांस ले रहा है, रिलैक्स हो गया क्योंकि उसे बहुत भारी काम किया है ना रक्त बाहर निकाल करके, तो यहाँ पर अब सुनाई देता है डब साउंड। और जब डब साउंड यहाँ पर सुनाई देता है तो जो सेमी ल्यूनर वॉल होते हैं यहाँ पर, यहाँ पर सेमी ल्यूनर वॉल होता है वो बंद हो जाता है, ठीक है। और इसी तरह से इस दूसरे वाले फेज को हम सभी कहते हैं डायस्टोलिक फेज या डायस्टोलिक प्रेशर, और ये कितना होता है, 80 mmHg, ठीक है। तो इसीलिए अगर आप नॉर्मली ब्लड प्रेशर के बारे में यहाँ पर बात करते हो तो नॉर्मली ब्लड प्रेशर कितना होगा, 120/80 mmHg। इसको कैसे पढ़ते हैं बच्चों, 120 सिस्टोलिक प्रेशर, 80 डायस्टोलिक प्रेशर, mm मतलब मिलीमीटर, ठीक है, और Hg, तो आप सभी Chemistry पढ़ रहे होंगे, Chemistry में Hg किसको कहा जाता है, मरकरी को कहा जाता है, पारा को कहा जाता है, ठीक है। तो मिलीमीटर ऑफ मरकरी इसको यहाँ पर कहा जा रहा है। तो 180 सिस्टोलिक प्रेशर, 80 डायस्टोलिक प्रेशर, mm किसको दिखा रहा है, मिलीमीटर, और Hg किसको दिखा रहा है, पारा यानी मरकरी को। अब यहाँ पर यह बात आती है कि जब सिस्टोलिक प्रेशर है तो लब आवाज आएगी, और जब 80 है तो कैसी आवाज आएगी यहाँ पे, डायस्टोलिक, डब आवाज यहाँ पर आएगी, ठीक है। और एक बात मुझे जल्दी से बताओ यहाँ पर कि ब्लड प्रेशर को नापने के लिए हम किस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं, जल्दी बताइए फटाफट से, जल्दी से बताइए फटाफट से कि ब्लड प्रेशर को नापने के लिए हम किस यंत्र का इस्तेमाल करते हैं, डॉक्टर्स यहाँ पर क्या इस्तेमाल करते हैं, चलो बताओ जल्दी से बच्चों, फटाफट से जल्दी से। स्फिग्मोमैनोमीटर, बहुत बढ़िया, स्फाइग्मोमैनोमीटर, हिंदी में भी लिख देते हैं स्फाइग्मोमैनोमीटर, ठीक है। तो यह कैसा होता है, ब्लड प्रेशर नपवाने के लिए गए होंगे मम्मी पापा, घर में से कोई ना कोई तो जाता ही है। वहां पर आप क्या देखोगे कि एक बेल्ट होता है, उसको यहाँ पे बाजू में आपके शोल्डर में लगा देते हैं, ठीक है। एक फुसफुस होता है गुब्बारे जैसा, पंप जैसा, उसको क्या किया जाता है, प्रेस किया जाता है, दबाया जाता है। एक रीडिंग होता है, उसमें मरकरी पारा भरा हुआ होता है, वो ऊपर नीचे जाकर के रीडिंग यहाँ पर बताता है। तो वही क्या है यहाँ पर, स्फाइग्मोमैनोमीटर है ना बच्चों, वही तो है यहाँ पर। चलिए अच्छा, एक चीज और मुझे यहाँ पर बताओ जल्दी से, ये जो लब डब लब डब जो साउंड आ रहा है, ये जो आपका कार्डिक साउंड होता है, ये जो आपके हृदय की ध्वनियां होती हैं, इसको किससे मापते हैं? चलिए बताइए फटाफट से, जल्दी से बताइए। स्टेथोस्कोप, बहुत अच्छे। डॉक्टर उसको देखा है आपने? डॉक्टर क्या काम करते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से, है ना, कान में ऐसे लगा लेते हैं ईयरपीस, है ना। और ये वाला जो होता है वो आपके चेस्ट में, आपके पीठ में लगाया जाता है। तो ये क्या होता है, स्टेथोस्कोप, ठीक है। ये क्या है, स्टेथोस्कोप। और इससे आप सभी क्या सुन रहे हो, लब। इससे आप सभी क्या सुन रहे हो, डब। और यहाँ पर ना एक साउंड और आता है जिसे हम कहते हैं मरमर साउंड। तो लब डब लब डब लब डब अगर आ रहा है तो ये है नॉर्मल साउंड, है ना, मतलब आपका हृदय बड़े अच्छे से। और अगर यहाँ पर एक एबनॉर्मल साउंड आने लगे, एक असामान्य आवाज आने लगे इन दोनों के अलावा, तो उसे हम सभी कहते हैं मरमर, ठीक है। तो मरमर कैसा होता है यहाँ पर, तो आंसर करना है एबनॉर्मल होता है। कैसा होता है, असामान्य यहाँ पर होता है। और एक चीज और मैं आपको बताऊं कि अगर मरमर साउंड आ रहा है ना, इसका मतलब जाओ अब तुम ईसीजी वगैरह करवाओ। ईसीजी मतलब इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ग्राफ, जो भी आप यहाँ पर बोलना चाहे, तो ग्राम बोल रहे हो तो यंत्र, ग्राफ बोल रहे हो तो जो वहां पर रीडिंग दिखाई देती है शाहरुख खान की पिक्चर में, to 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 to, वही, ठीक है। ओके बच्चों, समझ आ गया यहाँ पर, क्लियर है। तो मरमर को कैसे याद कर सकते हो, मैंने कैसे याद किया मैं आपको बताती हूँ। <laughs> मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ कि कैसे इसको याद कर सकते हो। मर मर, मैंने क्या याद किया था, मर जा मर जा मर मर, ठीक है। और वो क्या हो गया, एबनॉर्मल, ठीक है बच्चों। लब और डब की अगर बात करो तो यहाँ पर जो लब साउंड होता है वह कैसा होता है, बड़ा ही धीरे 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 होता है, बहुत लंबे समय तक इसका जो आव-, आवृत्ति होती है, इसका जो कहना चाहिए कि जो समय होता है वो कैसा होता है, यहाँ पर बहुत लंबा समय होता है। लब। अरे इसको ऐसे याद कर लो ना कि जब तुम्हें प्यार होता है तो बड़ा लंबा <laughs> समय लगता है, और जब दिल टूटता है, छन से टूटे कोई सपना, तो वो क्या हो गया आपका डब। तो डब की जो आवाज होती है वह कैसी होती है, तुरंत खत्म, ठीक है बच्चों। चलो आई बात यहाँ पर समझ, ओके। अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है यहाँ पे थायरॉक्सिन बनाने के लिए, थायराइड ग्रंथि के लिए निम्नलिखित में से क्या यहाँ पर आवश्यक है? Which one of the following is essential for the thyroid gland to make thyroxine? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करो, कौन सा आंसर यहाँ पर आपका सही बनेगा बताइए फटाफट से। और आंसर इसका क्या हो जाएगा? आयोडीन। वेरी गुड, बहुत अच्छे, आयोडीन। तो जब हम ना थायराइड ग्लैंड के बारे में बात करते हैं तो यह किसके साथ संबंधित होता है? तो आंसर करना है आयोडीन के साथ संबंधित होता है। थायरोक्सिन हार्मोन यह निकालता है, इसके अलावा कैल्सिटोनिन भी निकालता है। और जो थायरोक्सिन होता है ना हमारा, जो ये क्या कहलाता है? थायराइड हार्मोन, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखेंगे, जिसको हम सभी टी थ्री, टी फोर ऐसे अलग अलग नामों से भी यहाँ पर जानते हैं। और अगर इसकी कमी हो जाए तो कौन सा रोग हो जाएगा? घेंघा रोग हो जाता है। कौन सा? घेंघा रोग हो जाता है, ठीक है, जिसको इंग्लिश में ग्वाइटर डिजीज कहते हैं बेटा, घेंघा रोग, ग्वाइटर डिजीज, ठीक है। तो इस चीज को आप लोग यहाँ पर ध्यान में रखना। क्लियर है? ओके, समझ आ गया। इसके अलावा हाशिमोटो रोग भी होता है, जिसको हम सभी थायराइड ग्रंथि की आत्महत्या के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। जबकि कैल्सिटोनिन जो होता है बेटा वो कैल्शियम लेवल को मेंटेन करता है, ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। चलो हो गया बच्चों, यहाँ तक समझ आ गया। चलिए तो आज के सेशन को हम सभी इतना ही रखते हैं। उम्मीद करती हूँ कि सभी को बहुत अच्छे से यहाँ पर समझ आया होगा। सभी बच्चे जितने भी यहाँ पर आए हैं, डेली आप लोगों को क्लास में यहाँ पर आना है। एक बार इस सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए, डेली क्लास में आइए और कल की क्लास में मिलते हैं नए बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ, बहुत शानदार क्लास के साथ, ठीक है। चलिए तो यह क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना क्लास खत्म होने के बाद। कल हम सभी फिर से मिलेंगे यहाँ पर पाँच बजे। Thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।